इस रुपजी बात करनेगर गवार कॉंपलेक्स की तो देखने की आज काफी शांदार बड़त के साथ कारवा करता हूं नजर आ रहा है आपने हमें गवार गम का लेवल दिया था 13,000 का और गवार सीड का दिया था 6668 का देखने हैं गवार गम का नवंबर वादा 12,770 पर कारवा करता हूं नजर आ रहा है दो फीजदी की तेजी है और गवार सीड के नवंबर वादा 7,444 पर एक फीजदी की तेजी के साथ रुपजी देखने की गौार गम 13,000 के बेहत करीब है और गौार सीड में 6,700 का आपका लेवल अचीव हो चुका है अब आपको यहां से क्या लगता है अगर गौार गम में के अंदर 13,000 के लेवल्स दिख जाते हैं तो वहां से मुनाफ़ा वसूली बनेगी या फिर वहां से लगातार तेजी ही बनती रहेगी और और अच्छे लेवस देखने की मिल पाएंगे सपोर्ट रहेगा अगर उसको ब्रेक कर दिया तो फिर ग्रावट बढ़ सकती है तो अभी आप यह मान के चलिए इसके लेवल जो बन चुका है वो नीचे में 10,000 का है 10,000 के ऊपर जब तक बना रहेगा तक बाएंडिक की स्ट्रेटेजी आती रहेगी इसके अंदर और फिर्टारी बढ़ती रहेगी और मुझे लगता है कि फिलाल करेक्शन बहुत जादा भी बंती हुई दिखाई नहीं दे रही है अब इसको तेजी के साथ बंदोते हुए देखा और अब भी हफते की पहले कारोबारी दिन आज इसकी शुरुआत अच्छी करेक्शन आई भी तो हो सकता है एक आदे दिन में आपको तीन से चार परसेंट मार्किट जो हो गिरता हुआ भी दिखाई दे चार चार फीसद की गिरावट बन जाए लेकिन फ्रेंट पॉजिव है और डिप पर खरदारी होनी चीए तेरह जार के बाद मुझे लगता है कि पंदरा जार का टार्गेट अचीवेबल है वहीं गवार सीट की बात करें तो अच्छा सो से अब साथ हजार तक का गवार सीट का भी टार्गेट जो है वो देखने को मिल सकता है तो काफी बुलिशनेस है इसके अंदर अभी फिलाल तो फंडमेंटल इतना जादा सपोर्ट नहीं है जितनी इसके अंदर हम इसके अंदर देख रहे हैं कि ट्रेडर्स की खरिदारी बढ़ती हैं यहार कह सकते हैं जे आप कह सकते हैं कि श्यास साथ आ खबर मुवमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं जिसकी वज़े से इसके अंदर फिलाग तेजी बनते हुए दिखाई देनी है जी